Very good morning, 8 जुलाई और स्वागत है आप सभी का Current Affairs के MCQ सेशन में। कल के लिए सॉरी फॉर that, कल कुछ इमरजेंसी इशू के कारण वीडियो नहीं अपलोड हुआ था। तो आज हम इस सेशन में कल के और आज के क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। तो चलिए इस सेशन को आगे बढ़ाते हुए हम लोग चर्चा कर लेते हैं पहले कुछ इंपॉर्टेंट News पर। इसमें से पहली इंपॉर्टेंट News है कि हरियाणा गवर्नमेंट ने एक डिसीजन लिया है कि जो प्राइवेट लोकल जॉब्स होती हैं उसमें 75% जो रिजर्वेशन है वो लोकल यूथ को मिलेगा। ठीक है, ये, ये लोकल यूथ को इसलिए मिलेगा ताकि जो हमारे यहाँ पर लोकल यूथ, हरियाणा के जो लोकल यूथ हैं उनमें अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रहा है, तो उस अनएम्प्लॉयमेंट को किस तरीके से रिड्यूस किया जाए इसके लिए ये डिसीजन लिया गया है। किसकी तरफ से? हरियाणा गवर्नमेंट की तरफ से। तो 75% रिजर्वेशन होगा लोकल यूथ के लिए, कहाँ पर? प्राइवेट जॉब्स में। ठीक है, याद रखना है खासकर आपको। आगे बात करते हैं, यानी जैसे आपने सुना होगा प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। तो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना में जो पर्सन कवर नहीं हुए थे, यानी जिन पर्सन्स को बेनिफिट नहीं मिला था, हिमाचल प्रदेश सरकार ने उनके लिए एक नई योजना निकाली है और उस योजना के अंतर्गत सभी, मतलब जिनको कवर नहीं किया गया है, सभी के लिए एलपीजी कनेक्शन यहाँ पर दिए जाएंगे। इसके लिए उसने जो है एक योजना निकाली है। उस योजना का नाम आपको बता देता हूँ, हिमाचल गृहिणी सुविधा योजना। याद रखना है, हिमाचल गृहिणी सुविधा योजना। इस योजना के अंतर्गत सभी को एलपीजी कनेक्शन दिया जाएगा और उन पर्सन्स को भी जो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के अंतर्गत कवर नहीं है। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि हिमाचल प्रदेश के सीएम कौन है, यानी चीफ मिनिस्टर कौन है। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि हमारे ExamShala को आप फॉलो कर सकते हैं वेरियस सोशल मीडिया साइट्स पर, जैसे कि इंस्टाग्राम है, टेलीग्राम और फेसबुक, जहां पर आपको मिलते हैं अपडेट, और ये अपडेट आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो चलिए इस सेशन को आगे बढ़ाते हुए हम लोग आज चर्चा कर लेते हैं, यानी MCQ वाले पार्ट पर। और इस MCQ वाले पार्ट्स में सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि the vice president of India, यानी जो वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है, इन्होंने एक इंडिजीनियस, जी हाँ इंडिजीनियस मतलब भारत का ही मोबाइल ऐप है, उस मोबाइल ऐप का आपको नाम बताना है। और ये मोबाइल ऐप एक नो, न्यू सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म होगा, जैसा कि आप फेसबुक चलाते हैं उसी की तरीके से। और ये बनाया गया है अंडर the आत्मनिर्भर भारत अभियान कैंपेन के अंतर्गत। तो मोबाइल ऐप का नाम आपको बताना है। अगर आप अभी तक मोबाइल ऐप से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए और इंडिजीनियस मोबाइल ऐप को यूज करिए, सोशल मीडिया मोबाइल ऐप को यूज करिए।
इस मोबाइल ऐप का नाम है एलिमेंट्स, ठीक है। अब इसके बारे में थोड़ा सा हम डिटेल से जानते हैं। देखिए, ये जो मोबाइल ऐप है ये बनाया गया है सुमेरु सॉफ्टवेयर सोल्यूशन की तरफ से, ठीक है। और ये एंड्रॉयड और आईओएस यानी जो आपके आईफोन्स हैं उनके लिए अवेलेबल होगा, और साथ साथ में ये आठ डिफरेंट रीजनल लैंग्वेज में भी जारी किया जाएगा। मतलब ऐसा है भारत की रीजनल लैंग्वेज होती है उनमें भी ये होगा। साथ साथ में ऑडियो और वीडियो कॉल्स भी होंगी, और ये popular social media networking apps होगा, जैसे कि आपका ये फेसबुक है उस तरीके से यहाँ पर काम करेगा। इसको धीरे धीरे सेलिब्रिटीज़ भी फॉलो करेंगे, है ना, और ये इंडियन ब्रांड्स को प्रमोट करने का काम करेगा, सिमिलर जैसा फेसबुक का मार्केट प्लेस होता है उसी तरीके से, ठीक है। प्राइवेसी का पूरी तरीके से ध्यान रखा जाएगा, यानी ऐसा नहीं होगा कि आपका डेटा किसी थर्ड पार्टी के साथ शेयर किया जाए, ठीक है। तो थर्ड पार्टी के साथ किसी भी तरीके से शेयर नहीं किया जाएगा। आपको याद होगा एक पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंतर्गत प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने एक कैंपेन लॉन्च किया था। उस कैंपेन का नाम था आत्मनिर्भर भारत ऐप इनोवेशन चैलेंज, ठीक है। उसी चैलेंजेस को ध्यान में रखते हुए ये स्टार्टअप इस तरीके से ऐप बना रहे हैं और साथ-साथ में ऐसे ऐप्स को प्रमोट भी करने की बात हो रही है। बात समझ में आई आपको? तो ये नाम याद रखना है, एलिमेंट्स। आगे बढ़ते हैं यानी क्वेश्चन नंबर सेकंड पर। तो question number second very important questions, यहाँ से क्वेश्चन बनता ही बनता है। तो वो है क्या questions? The sustainable development report, ये 2020 की आ चुकी है। इसमें आपको ये बताना है कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स है उसमें इंडिया की रैंक क्या है। इंडिया का जो यहाँ पर स्कोर है वो आपको मेंशन किया गया है 61.92 पर नाइन टू, और यहाँ पर आपको उसकी पोजीशन बतानी है। तो देखिए पोजीशन उसकी है 117, है ना। अब इसके बारे में थोड़ा डिटेल से हम समझते हैं क्या होता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, इसके बारे में हम अभी चर्चा करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम यहाँ पर ये जान लेते हैं कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो रिपोर्ट है वो जारी किसके द्वारा की जाती है। तो ये जारी की जाती है सस्टेनेबल डेवलपमेंट सोल्यूशन नेटवर्क के द्वारा, ठीक है। यहाँ पर एक क्वेश्चन आपसे पूछता हूँ कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं इसको पहली बार, सबसे पहली बार किसने रिकमेंड किया था? फटाफट इसे कमेंट सेक्शन में मेंशन करिए। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो हैं ये क्या किए जाते हैं, इससे सत्रह गोल्स हैं, अभी इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट स्लाइड में। तो सत्रह जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं ये इनके इम्प्लीमेंटेशन कैसा हो रहा है और ये सिक्स ब्रॉड ट्रांसफॉर्मेशन यानी छह क्षेत्रों में किस तरीके से ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है उस पर रिपोर्ट जारी की जाती। ये सिक्स सेक्टर्स कौन से हैं? Education and skills, health and wellbeings, clean energy and industries, sustainable land use, sustainable cities and digital technologies. तो इन पर जारी होता है। अच्छा, जो इस बार रिपोर्ट जारी की गई है वो सभी मेंबर्स के लिए, यानी यूनाइटेड नेशंस के सभी मेंबर्स के लिए 193 कंट्रीज में, और इंडिया को इसमें रैंक मिली है 117th। ठीक है, इसका स्कोर आया है 61.92%। चाइना का अगर हम बात करें तो चाइना 48 पर है, ब्राज़ील 53 पर और रसिया 57 पर। हमारे साउथ ईस्ट एशिया की हम बात कर लें तो यहाँ पर मालदीव हमसे आगे है, श्रीलंका भी हमसे आगे है, नेपाल भी हमसे आगे है, बांग्लादेश भी हमसे आगे है, सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान है जो हमारी पोजीशंस से नीचे है। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की। तो देखिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जैसा कि हमने बताया कि 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के इम्प्लीमेंटेशन पर ये रिपोर्ट जारी होती है। तो ये जो 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं इनकी पिक्चर्स यहाँ पर दी है। सबसे पहला है नो पॉवर्टी, जीरो हंगर और साथ साथ में good health and wellbeings, equality, quality educations, gender equality, clean water and sanitations, affordable and clean energy, decent work, economic growth, industries, innovations and infrastructures, required inequalities, इन, जो इनइक्वालिटीज़ है उसको रिड्यूस किया जाए, सस्टेनेबल सिटीज़ कैसी हैं, साथ साथ में री responsibles and consumptions productions, climate actions कैसा है, लाइफ बिलो वाटर्स और life on land, peace, justice and strong institutions और पार्टनरशिप फॉर द गोल्स, यानी इसमें तो ये 17 गोल्स हैं, इनको इमेज के द्वारा याद कर सकते हैं। आप इमेज देखते रहिए और इसको 2-3 बार देखेंगे तो धीरे-धीरे आपको याद हो जाएगा। एक क्वेश्चन आप बताइएगा कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स है उसको अचीव करने का टारगेट यहाँ पर कब तक दिया गया है और इसे कब शुरू किया गया था। ये दो क्वेश्चंस, पहला मैंने क्वेश्चन यहाँ पर ये पूछा है कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स है इसका रिकमेंडेशन सबसे पहले किसने किया था। दूसरा यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछ रहा हूँ कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स है इसका टारगेट अचीव करने का ईयर जो है वो आपको बताना है और कब से शुरू किया गया था। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आप बताइएगा। आगे बढ़ते हैं यानी क्वेश्चन नंबर थर्ड पर। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड में आपसे पूछा है कि लोकस्ट अटैक, लोकस्ट अटैक जो नेक्स्ट फोर वीक्स के लिए हाई अलर्ट पर रखा गया है किस कंट्री में, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, ठीक है। और ये 26 इयर्स में सबसे वर्स्ट लोकस्ट अटैक है माना जा रहा है। तो किस कंट्री में ये हाई अलर्ट पर रखा गया है चा, अगले चार हफ्तों के लिए? तो ये रखा गया है किसके लिए? इंडिया के। इंडिया में डेजर्ट जो लोकस्ट अटैक है ये 26 सालों के बाद सबसे वर्स्ट लोकस्ट अटैक हुआ है। और यहाँ पर हम बात कर लें, इससे पहले ये जो अटैक हुआ था इन 1987 और 1989 में ये मेजर लोकस्ट अटैक था। इसके बाद यहाँ पर सबसे बड़ा लोकस्ट अटैक माना जा रहा है। और साथ साथ में अब आप देखेंगे जो लोकस्ट अटैक है इसने बहुत ज़्यादा नॉर्थ इंडिया की बहुत ज़्यादा जो हमारी क्रॉप्स हैं उनको इफ़ेक्ट किया है, तो इसीलिए हाई अलर्ट जो है जारी किया गया था। अच्छा, इसी की वजह से यहाँ पर फ्लेग फैला था 1987 1989 में, तो इसके कारण भी ये यहाँ पर एक हाई अलर्ट जारी किया गया। यहाँ पर हम बात कर लें फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से ये जारी किया गया है। अगर हम इस बॉडी की बात करें तो ये एक स्पेशलाइज एजेंसी है, किसकी? यूनाइटेड नेशंस की। यहाँ पर ये चीज़ याद रखना है आपको। ये क्या करती है? फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ये लीड्स करती है जो हमारी हंगर्स हैं यानी भुखमरी है उसको किस तरीके से रिड्यूस किया जाए, उसको कैसे हराया जाए और कैसे हम अपने न्यूट्रिशंस को इम्प्रूव करें, ठीक है, और फूड सिक्योरिटी को बढ़ावा दें। एक क्वेश्चन आप बताइएगा कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, जी हाँ, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है ये आपको बताना है, ठीक है। हिंट मैंने आपको दे दी है, आप फटाफट कमेंट सेक्शन में मेंशन करिए। आगे हम बात करते हैं यानी क्वेश्चन नंबर फोर्थ पर। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ में आपसे पूछा है एक ऑर्किड स्पीसीज है जिसका नाम है इलोफिया ओबोस्टा। ये ऑर्किड स्पीसीज है, ये भी हाल ही में रीडिस्कवर्ड की गई है। 118 सालों में इंडिया में कौन से टाइगर रिजर्व में ये आपको बताना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर आपको ये बता दें कि ऑर्काइड क्या होते हैं। देखिए ऑर्काइड एक प्लांट्स होती है और ये फ्लावर की यानी एक ब्यूटीफुल फ्लावर प्लांट्स होते हैं, ठीक है। तो उनको डिस्कवर किया, रिडिस्कवर किया गया है किस टाइगर रिजर्व्स में। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ये जान लेते हैं ये टाइगर किस टाइगर रिजर्व में डिस्कवर किया गया है। तो ये दुधवा टाइगर रिजर्व में रिडिस्कवर किया गया है, यहाँ पर याद रखना है। तो दुधवा जो टाइगर रिजर्व है ये कहाँ पर है? ये है दुधवा नेशनल पार्क यानी यूपी में ये टाइगर रिजर्व है, याद रखना है आपको, ठीक है। अब हम यहाँ पर ये बात कर लेते हैं इलोफिया ओबोस्टा। ये इलोफिया ओबोस्टा एक ऑर्काइड स्पीसीज है जो अभी तक आईयूसीएन की रेड लिस्ट के अकॉर्डिंग्स ये एक क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज है, ठीक है। और ये स्पीसीज अभी तक इंडेंजर्ड स्पीसीज में लिस्टेड थी, क्रिटिकली इंडेंजर्ड। अब इसे रिकॉर्ड किया गया था last time in the year of 1902, फिर से इसे रिडिस्कवर किया गया है, ठीक है। और ये स्पीसीज ओरिजिनली जो डिस्क्राइब की गई थी कहाँ पर, उत्तराखंड में इन द नाइनटीन सेंचुरीज में, ठीक। उसके बाद ये, ये कलेक्टेड की गई है एक बोटेनिस्ट जेनेटिक प्लांट्स, और अभी प्रेजेंट टाइम पर हंड्रेड ईयर में पूरी तरीके से विलुप्त हो चुकी थी। 2008 में इसे लास्ट टाइम देखा गया था कहाँ पर, बांग्लादेश में। नाम आपको याद रखना है, याद रखना है और खासकर याद रखना है आपको दुधवा टाइगर रिजर्व कहाँ पर है, चर्चा में है तो इसलिए आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। आगे बात करते हैं यानी क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पर। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में आपसे पूछा है कि डिजीजेस न्यू फाइंड की गई है, कावासाकी डिजीजेस। ये कावासाकी डिजीजेस इफेक्ट करती है चिल्ड्रंस को जो कोविड नाइन्टीन से इफेक्ट है, उनमें नई इलनेस ये फाइंड आउट की गई है और इसके कुछ माइल्ड सिम्टम्स दिखे हैं। तो ये किस कंट्रीज में फाइंड आउट की गई है अभी हाल ही में रिसेंटली में? तो देखिए इसका सही आंसर है क्या, इंडिया। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं जो कावासाकी डिजीजेस है वो क्या है। देखिए कावासाकी डिजीजेस इफेक्ट करती है किसको, चिल्ड्रंस को। इसके सिम्टम्स क्या होते हैं, इसके रेड आइज हो जाना, रेसेस हो जाना, सेलो टंग्स, और टंग जो है पूरी तरीके से स्ट्रॉबेरी टंग हो जाती है, मतलब उस पर छोटे-छोटे स्पॉट्स हो जाते हैं, वाइट स्पॉट्स, ठीक है। और हमारी जो टंग है वो पूरी तरीके से रेड हो जाती है। हमारी जो ब्लड वेसल्स हैं वो पूरी तरीके से संक्रमित हो जाती हैं और फीवर ला मतलब फीवर जो है लगातार पाँच दिन तक फीवर बना रहता है, ठीक। हार्ट के भी फंक्शंस को थोड़ा सा ये क्या करता है, इफेक्ट करता है। इस कावासाकी डिजीजेस को डिस्कवर किया गया था सबसे पहली बार जापान में इन द ईयर ऑफ 1961, ठीक, क्योंकि इसकी वजह से एक बच्चों के डॉक्टर थे जिनका नाम था तुमासी, तुमासाकू कावासाकी, और इन्हों, इन्हों, इनकी डेथ हो गई थी इन द ईयर ऑफ 19, अ, मतलब एज में 95 एज के थे तब उनकी डेथ हो गई थी टोक्यो में। तो उसकी वजह से एक कावासाकी डिजीज का नाम पड़ा है यहाँ पर कावासाकी, ठीक है। तो अभी तक इसको पता नहीं चला है, लेकिन चाइल्ड्स में इसकी इम्यूनिटी चेक की जा रही कि इसके क्या सिम्टम्स हैं और क्या इसका रिस्पॉन्ड रहेगा, ठीक। डब्ल्यू एच ओ ने इसके अभी हाल ही में इसको multi system inflammatory, inflammatory disorder जो है डिक्लेयर कर दिया है अभी लास्ट फ्यू वीक्स में, ठीक है। तो यहाँ पर याद रखना है कि इंडिया में इसके केसेस अभी मिले हैं जो कोविड नाइन्टीन से अफेक्टेड चिल्ड्रन हैं उन पर। आगे बात करते हैं यानी क्वेश्चन नंबर सिक्स में। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपसे पूछा है कि इंडियन रेलवे ने अभी हाल ही में एक सोलर प्लांट सेटअप किया है एमपी के किस शहर में, जो वर्ल्ड का फर्स्ट ऑर्गेनाइजेशन बन गया है जो डायरेक्टली सप्लाई करेगा रेलवे ओवरहेड लाइंस को इलेक्ट्रिसिटी। तो देखिए एमपी का एक शहर है जिसका नाम है बीना, और बीना में ये सोलर पावर प्लांट बनाया जाएगा ये ट्रेन के ऊपर लगे हुए एक ओवरहेड से, मतलब ओवरहेड पर जो सोलर प्लांट लगा होगा, ये सोलर पैनल लगे होंगे, उसको डायरेक्ट इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करेगा ट्रेन को। ठीक है, यहाँ पर याद रखिएगा। देखिए जो ट्रेन है, ट्रेन के ऊपर ये सोलर पैनल लगे हैं और ये सोलर पैनल डायरेक्ट ट्रेन को इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करेंगे। तो इसको कहाँ पर ये सेटअप किया गया है? ये बीना शहर में सेटअप किया गया है, मध्य प्रदेश में। ठीक, ये भी हाल ही में इंडियन रेलवेज में सेटअप किया है। 1.7 मेगावाट का पावर जो है सोलर पैनल लगाए गए हैं और ये डायरेक्ट ओवरहेड ट्रंकेशन सिस्टम से कनेक्ट होंगे जो ट्रेन को इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करेंगे। ये बनाया किसकी तरफ से गया है? तो बनाया गया है भारत हैवी इलेक्ट्रिक लिमिटेड और इंडियन रेलवे की तरफ से under the corporate social responsibility के अंतर्गत। ठीक है, ये पंद्रह दिन में ये प्रोजेक्ट तैयार हुआ है, तो काफ़ी अच्छा अचीवमेंट है कि पंद्रह दिन में ये प्रोजेक्ट तैयार हो गया। तो ये वर्ल्ड का फर्स्ट सिस्टम है जो net zero net zero carbon emissions की तरफ से बढ़ रहा, यानी इसकी दिशा में बढ़ाने वाला अच्छा कदम है। इसका टारगेट है net zero carbon carbon emission mass transportation network 2030, मतलब 2030 तक हम कार्बन एमिशंस को पूरी तरीके से क्या करेंगे, जीरो तक लेकर आएंगे। इसलिए ये सोलर पैनल्स जो ट्रेन को इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करेंगे उसमें काफ़ी अच्छा कदम है। ठीक है, तो यहाँ पर ये चीज़ याद रखना है। आगे बात करते हैं यानी क्वेश्चन नंबर सेवन पर। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में आपसे ये पूछा है कि अभी हाल ही में सीबीएसई सीबीएसई ने भी हाल ही में डिजिटल सेफ्टी के ऑगमेंटेड रियलिटी के लिए बच्चों को कुछ नए स्टेप सिखाने के लिए डिजिटल टेक्नोलॉजी से रिलेटेड किसके साथ पार्टनरशिप की है? तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है देखिए फेसबुक। फेसबुक के साथ सीबीएसई ने भी हाल ही में central board of secondary education ने पार्टनरशिप की है। इसमें online wellbeings and augmented reality के तहत स्टूडेंट और एजुकेटर्स को क्या किया जाएगा, सिखाया जाएगा। जो इंश्योर मतलब ये क्या करेगा, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, इंश्योर करेगा online wellbeings of student and prepare them for the future of work. पूरी तरीके से अब सारी चीज़ें ऑनलाइन होने वाली हैं, तो ऑनलाइन के बारे में हम डिजिटल सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए ये एजुकेशन प्रोवाइड की जाएगी फेसबुक की तरफ से और with the partnership of CBSE। ठीक है, तो यहाँ पर याद रखना है आपको। आगे बात करते हैं यानी क्वेश्चन नंबर एट पर। तो क्वेश्चन नंबर एट में आपसे पूछा है कि इंडिया की जो रैंक है ये इन्फॉर्म रिस्क इंडेक्स 2020 में ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस एंड डिजास्टर्स के लिए इसमें इंडिया की रैंक को इस बार कौन सी पोजीशन पर है 2020 में? तो इसका सही आंसर है क्या? इसका सही आंसर है थर्टी फर्स्ट। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं इंफॉर्मेशन रिस्क इंडेक्स की। तो देखिए इंफॉर्मेशन रिस्क इंडेक्स, ये इंफॉर्मेशन रिपोर्ट ये शेयर की evidence of the managing crisis and disasters ये जारी की जाती है अंडर द यूरोपियन कमीशंस के अंतर्गत और इंडिया की रैंक इस बार आई है थर्टी फर्स्ट। इसमें इंडिया को जो पॉइंट्स मिले हैं वो हैं 5.4। इसका मतलब है कि ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस जो है वो इंडिया में अभी भी एवरेज से ज़्यादा है। ठीक, इसमें टॉप पर कौन है, यानी सोमालिया, यहाँ पर रिस्क बहुत ज़्यादा है और ये जारी की गई है 191 कंट्रीज़ में। ठीक है, तो यहाँ पर याद रखना है कौन सी रिपोर्ट के अंदर, मतलब किसे, किसने इस रिपोर्ट को पब्लिश किया है। तो रिपोर्ट पब्लिश की गई है United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs के द्वारा। इसका यहाँ पर हम हेडक्वार्टर जान लेते हैं कहाँ पर है, न्यूयॉर्क में। बस आपको इतना ही याद रखना है। ठीक है, कोऑर्डिनेटर आप याद रखेंगे तो मार्क लॉ लॉ कॉक। ठीक है, तो यहाँ पर ये चीज़ याद रखना है आपको। आगे बात करते हैं यानी क्वेश्चन नंबर नाइन पर। तो क्वेश्चन नंबर नाइन में आपसे पूछा है कि डिजिटल सोल्यूशन के लिए loan in second, loan in second के लिए अभी हाल ही में एक स्कीम लॉन्च की है किस बैंक में? तो इसका सही आंसर है क्या, यस बैंक। यस बैंक ने अभी हाल ही में लोन इन सेकेंड्स, ठीक है, ये अभी हाल ही में रिटेल लोन्स के लिए स्कीम चालू की गई है और इसमें अगर आपको कोई रिटेल लोन लेना हो तो उसके तहत आप प्री अप्रूवल लाइबिलिटी के अंतर्गत जो भी मतलब पहले से अकाउंट होल्डर हैं वो रिटेल लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं डिजिटली। ठीक है, यहाँ पर छोटा सा ये चीज़ है, याद रखना है आपको। आगे बात करते हैं यानी क्वेश्चन नंबर टेन पर। तो क्वेश्चन नंबर टेन में आपसे पूछा है एनएचआरसी, यानी एनएचआरसी का मतलब नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन ने भी हाल ही में कॉन्स्टिट्यूट किए हैं इलेवन मेंबर्स कमेटी। ये हेड की जाएगी किसकी तरफ से, ये क्या करेगी, रिसर्च करेगी कोविड नाइन्टीन जो इम्पैक्ट है ऑन द ह्यूमन राइट्स उस पर। ठीक है, तो इसका सही आंसर है क्या, के एस रेड्डी। के एस रेड्डी जो है वो डॉक्टर के एस रेड्डी, ये ह्यूमन राइट्स कमीशन की तरफ से एक इलेवन जो मेंबर्स की मीटिंग है, कमेटी है, वो ये हेड करेगी और ये क्या करेगी, जो कोविड नाइन्टीन का इम्पैक्ट हुआ है नॉर्मल पीपल्स पर, उनके कहीं ह्यूमन राइट्स तो वायलेट नहीं हुए, उनको ये क्या करेगी, मॉनिटर करेगी। आपने देखा होगा लॉकडाउन में कहीं ना कहीं कि कोविड नाइन्टीन के दौरान जो लोगों पर पुलिस और आर्मी, इन लोगों ने भी काफ़ी सख्ती बरती है, काफ़ी एक लिहाज से सही भी है, फिर भी ह्यूमन राइट्स कमीशन यहाँ पर उन चीज़ों की जांच करेगा कि कहीं ना कहीं ह्यूमन राइट्स के राइट्स हैं वायलेट तो नहीं हुए। तो ये थे आज के क्वेश्चन। अब हम लोग बढ़ते हैं स्टैटिक जीके की तरफ। तो स्टैटिक जीके में आपसे कुछ आज हम लोग डिस्कस कर रहे थे मध्य प्रदेश, और मध्य प्रदेश के आज हम लोग डिस्कस करेंगे यानी लेक और रिवर्स के बारे में। देखिए सबसे बड़ा है भोज। भोज वेटलैंड कहाँ पर है, भोपाल में, और ये रामसर कन्वेंशन साइट्स के अंतर्गत भी आता है। लोअर लेक है मोती लेक, सागर पानी और साथ साथ में शाहपुरा लेक, तवा रिजर्वियर और अपर लेक। ठीक है, याद रखना है आपको भोज वेटलैंड। रिवर्स के बारे में हम बात कर लेते हैं तो रिवर बेतवा रिवर, और बेतवा रिवर पर एक फेमस डैम है Rajghat dams. Chambal river, Chambal rivers में एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है Chambal wild life sanctuary. Dhasan river है, केन रिवर है, केन रिवर और उसके बाद माही, नर्मदा, नर्मदा यानी ओरिजिनेट होती है कहाँ से, अमरकंटक से, और साथ साथ में इस पर फेमस डैम है कौन सा, इंदिरा सागर डैम, ठीक है। पार्वती रिवर है, सोन रिवर, सोन रिवर भी जो है ये भी ओरिजिनेट होती है कहाँ से, अमरकंटक से। तापी रिवर, तापी रिवर ये भी वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, यहाँ पर याद रखना वेस्ट फ्लोइंग, नर्मदा और तापी वेस्ट फ्लोइंग रिवर है। टोन्स है, वेन गंगा है, वर्धा है, ठीक है, ये यहाँ पर फेमस रिवर है मध्य प्रदेश की। तो आज के इस डिस्कशन में इतना ही। Thank you, thank you for watching and God bless you all. Stay safe, आप घर पे रहें, अपना ख्याल रखें और पढ़ाई करते रहें। Thank you.